नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज हम बात करेंगे 79,000 सिच्छाग वर्षी की लेटेस्ट अब्डेट्स के और दोस्तों सबसे पहले आज 14 आगस 2019 के हम बड़ी अब्डेट्स देखने वाले जी हां दोस्तों पहली बड़ी अब्डेट्स के आपकी की बोरा ढोने से लेकर सब्जी तक बेच रहे हैं सिच्छा मित्र सूचिए दोस्तों की 40,000 में थे आयोग्ये 10,000 में हैं योग्ये कैसे 25 जूलाई 2017 को समायोजन निरस्तों होने से बिगड़े हाला साहे क ध्यापक के र जाते हैं तो यह बात है दोस्तों कि आगर आज के दिन आपने सुनाओगा गार्गी टीचर लाने की योजना औरी ती गार्गी योजना की उसमें जैसे लड़कियों को नौकरी दे जाएगी डिरेक्ट बीटीसी बेट का कोई प्रावदान नहीं कि जो बच्चे बीटीसी का दरजा दे दिया जाएगा तो दोस्तों यही है अपना इंडिया दूसरा दोस्तों बड़ी अप्डेट्स गया है अटसाट हजार पांतों सिच्छक भरती तेइस हजार सीटे दोस्त अब भी है खाली भरती पूरी या अधूरी तय नहीं सासन की अंदेखी से लगातार हा सामने हो रही है एक में बच्चे इसलिए लड़ाई करने की कटाप को हाई किया जाए और दूसरे में इसलिए कि कटाप को आउट डाउन किया जै तो दोस्ते हैं पर सरकार बड़ा लेना पड़ेगा कि जैसा कि सरकार ने खुद कहा था कि हम कटाप किसी भी कीमत पर 60 और 655 से कम नहीं करेंगे 69,000 में पहले ठीक है अगर दोस्तों यहां पर जब कटाप बढ़ाने की बात हो रही है तो यह इस सिच्छक बढ़ती में 68,500 में कटाप गिरा कैसे सकती है सरकार तो यह भी तो सोचना है न वहीं होता है कभी कभी दोस्तों सामने कुगा पीछे खाई जो भी आप समझे तो अगली बड़ी अपडेट दोस्तों देखेंगे पर सिद्धी स्कूलों में प्रेड़ा एप से हाजरी का आदेश निगलते बन रहा है ना तो उगलते ठीक दोस्तों जो आदेश आया ना तो उसको निगल पारे ना तो उगल पारे ब्योस्ता पर सवाल पांत सितंबर से प्रदेश में लागू होना है तो दोस्तों के लिए एक अलक्सी वीडियो बना रखी आपको कि इसमें प्रेड़ा होगा क्या तो इसको इस वीडियो में भी थोड़ी बहुत देख लेंगे और अगला सवाल आगला कोशन जो आ रहा सबसे बड़ा आज की बड़ी अप्रेट की सिछा मित्रों के टूटी है उमीदें कुले याचिका खारीज होने से सब्झे मैं सिछा मित्र हूं तो दोस्तों देख रहे होगा आपको सिच्छा मित्रों को लेकर कितनी अपडेट्स आपको देखने को मिल रही है उसके बाद 245 और 60 पहले अपडेट्स में दोस्तों कुछ ज्याद है दुखत कबर है कि आप सोचिए बोराट होने से लेका सब जी तक बेच रहे हैं सिच्छा मित्रों परसिदी प्रात्मिक स्कूलों में सायक अध्याफक पतपर समायोजन निरस्कों होने के बाद सिच्छा मित्रों के हालाद बत्तर हो गए हैं 25 जुलाई 2017 तक सिच्छा मित्रों को जहां 42,000 रपे तक वेतन मिल रहा था वही समायोजन निरस्तों होने के बाद मानदे की रूप में उन्हें सिर्फ प्रतिमा 10,000 रपे दिया जा रहा है उम्र में जिमिदारियों के बोच से दवे सिच्छा मित्र पार टाइम जॉब करके विवस हैं प्रात्मिक विद्याले पाठ कर को रहा के प्रभात कुमार कुश्वाग तो घरों में वाइरिंग करके ग्रस्ती की गाड़ी खीच रहे हैं तो दोस्तों बच्चों का भविस्त खराम ना हो इसलिए इसी तरह राम दास लोडियारी मंडी में पलेदारी बोराट होने का काम कर रहे हैं प्रात्मिक विद्याले जस्रा मित्र दस्रत लाल भारती स्कूल पुरा होने के वाद घर पर ही किराना के दुकान Κरा चला ते सुजौन के राखेश पमार स्कूल के ब पर बालू की लोडिंग करके परिवार चला रहे हैं भाई इंजिनेरिंग और दो बीटिया ठीक है बेटिया क्या स्कूल वा इंटर में पढ़ रही हैं सोचे कि आप अब इनके दो लड़किया हों दोस्तों हाई स्कूल और इंटर में पढ़ रहे हैं तो कहां से हो पाएगा आप लोगों को पता है ना कि एक लड़की के साधी करने के लिए आज की डेट में 2019 में कम से कम 20 लाग रुपे लगते हैं जी हैं दोस्तों अगर आपको आज की दिन अपनी सिश्टर्स का या किसी लड़की का साधी करना तो कम से कम खर्चा 20 लाग रुपे हैं 2019 की दोस्तों बात करें अब 2010 में मत चले जाएगा है 2001 में कुछ लोग कहेंगे भाई मेरे टेम में ऐसा होता था समय बदल रहा हैं तो आगे दोस्तों पूरी ख़वर क्या प्रात्मियों की द्याले अमलिया पाल कोराओं के राजिस गौड सबजी की दुकान लगाते हैं प् सच्छा मित्र के बच्चे भी बीटीसी में फिर से आ रहे हैं उमीद उनको भी है टीचर बनने की बेटों की पड़ाई और घर का खर्च दस हजार रपे मान दे से नहीं चल रहा है प्रात्मिक विद्याले डील कोराओं के कमलाकर सिंग ने सायक ध्यापक बनने पर होम लोन ले लिया था जिसकी किस सत्रा हजार पे थी अब दोस्तों किस चुकाने में दिक्कत हो रहे हैं तो कर्ज लेकर इरिक्सा ले लिया और उसे चलवा रहे हैं प्रात्मिक सिच्छा मित्र संग के जिला देच वसीम एहमत के अनुसार सरकार के उपिशात्मक रवाईय से गए उप मुख मंतरी डाक्टर दिनेश सर्मा की कर रहे हैं कि सिच्छा मित्रों के समस्था के समाधान के लिए गठित हाई पावर कमिटी की रिपोर्ट मुख मंतरी को सौब दिये लेकिन उसमें क्या समाधान है इसकी जानकारी किसी को नहीं दी जा रही है तो दोस्तों द जब आप उनको सेलरी ज्यादा देनी पड़ी सरकार को या किसी को भी तो वह कहते हैं आपको आयोग्य हैं उन्हें कुछ नहीं आता है अब लेकिन दोस्तों जब आप उनकी दस चार सेलरी कर देते तो वह योग्यता के दायरे मां जाते हैं जैसे कि गारगी होजना है सबसे अच्छा एक जैंपल रहेगा दोस्तों आने वाले टैम इस वीडियो को देखिएगा सेव करके रखिएगा जब गारगी होजना हमें दोस्तों जब बच्चे सड़क पराएंगे कि हमको भी अब 40,000 वेतन जी सबके बराबर सायक अध्यापक के बराबर तुने आयोग्य का दर्जा दिया जाएगा लेकिन जब तक वो एक हजार पर की सेलरी में काम करेंगे एक हजार पर मान दे जो भी उनको मिलेगा तब तक वो बहुत अच्छे रहेंगे उनसे अच्छा दुनिया में कोई नहीं इस खबर को पढ़ते हैं पूरे कि सिच्छा मित्रों ने सवाल कि क्या है कि जब विसाय के आपको रूप में 40,000 पर पा रहे थी तो आयोगे था लेकिन पिछले दो साल से 10,000 पर मान दे देकर सरकार उनसे उन्हीं स्कूलों में पढ़वा रही है यदि वे आयोगे थी तो उन्हें पढ़वा आया है ही क्यों जा रहा है जिए अगर वो आयो समय बदलता है तो इसलिए कहते हैं कि काफी बच्चों ने कहते हैं कि सरमारा जो कोई डिगरी लेते हैं कुछ भी लेते हैं तो उसको आप थोड़े बहुत समय से दोस्तों लिया करिए कि कहीं से भी स्कूल में पढ़ रहे हैं कॉलेज में अडमिसल ले रहे हैं सब कुछ आ उसका समझ रहें आप लोग ना तो अब दोस्तों के लिए ख़बर बड़ी ख़बर देखेंगे पहले जो तो इस ख़बर को पूरी दोस्तों लोग देखेंगे इस वीडियो में इसको अटाते थोड़ा क्या है ख़बर पूरी भरती पूरी या दूरी तै नहीं अभी तक दोस्तों परसिदी स्कूलों की साइक अटसाथ हजार पांतों सायक अध्यापक भरती की तस्वीर एक सालबाद भी साप नहीं हो पा रही है भरती के पदोस में से 45,000 से अधिक पद भरे जा चुके हैं लिखित परिच्छा और पुणर मुल्यांकर रिजर्ट आने के बाद कटा अग पाने वाले को नियोकती भी दी जा चुकी है अब सासन का किसका इतजार कर रही है या हिस्पष्ट नहीं है क्योंकि यह भरती अब पूरी हो चुकी है या फिर अभी भरती अधूरी है इसका अपचारिक एलान नहीं हुआ है बेसी सिच्छा परिच्छत के प्रात्में की स्कूलों के लिए पिछले वर्स अटसट अचार पान सो पदों की सिच्छक भर्थी लिखित परिच्छा कराएगी 13 अगस्त को रिजर्ट आया तो 41,556 बच्चे पास हो चुके थे उन्हें दो चेरोडों में नियुक्ति मिली काफियों का पुनर मुल्यांकर कराएगया और उसका रिजर्ट इसी वर्स फरोरी में आया उसके बाद भी 4,596 और की तैनाती मिली जिया तो तो मतलब 4,500 बच्चे संसिंग और बच्चे पास हो गए ऐसे में अब तक कुल 45,383 बच्चों को नियुक्ति दी जा चुकी है वही भर्ती की कुल सीटों में 23,117 ये दोस्तों आपको ध्यान रखना कि आने वाले समय में ये सिच्चक भर्ती तो आनीत है ठीक है 23,000 बच्चक भर्ती आने वाली है बहुत ही जल अभी रित हैं दरजन बच्ची ने पुनर मुल्यांकर को भी हाई कोर्ट में चुनोती दी उसमें से 9 को नियुक्ति देने की तयारी है इसकी देखा देखी सेकड़ याज़का कोर्ट में ही आ चुकी है कई याज़का दैर करने की तयारी में सब यह इसलिए हो रहा है क्योंकि तमाम पत्थ खाली है बेसे सिच्चा अपसरों के सामने इस भर्ती को लेकर असमन्यस है वजह सिच्च कोर्ट ने 25 जुलाई 2017 को एक तस्मलों तीन साथ मतलब एक लाग सैसिस जार सिच्चा मित्रों की सायक अथ्यापकपद से समायोजन रद करने के बाद उन्हें दो आसर देने का निर्देश दिया था उस आदिश के नुपालन में भर्ती दो चरणों में रखी गई पहले चरण की लिखित परिच्चा में भर्ती के साथ पेच अब भर्ती उत्तीर नहीं हो सके वही दूसरे चरण में 299,000 पदों की भर्ती अब तक परिडाम नहीं आ सका मतलब अभी तक दोस्त आपको रिजल्ट जो नहीं आया उसकी बात है अब सरों ने पहले चरण की भर्ती पूरा करने के लिए पहले कटा सब्सक्राइब नहीं लिया है कोट में दाखिल हो रही आचिकाओं से परिच्छा सथा अपसर परिचान है दोस्तों दीकि पता क्या मैटर फसेगा इसमें आगे चल कर क्योंकि आपके सुप्रीम कोट के ओडर था कि सिच्छक बर्ती जो उनका समायोजन निरस्तुबार को द अब फत्रह दोसिसली हो सकता है कि अभी लुका है मामना देखिए एप से हाजरी का देश निगलते बन रहा है न उगलते तो अब भाई 5 सितंबर से आप लोग का आप के तुरू आपका हाजरी होने वाला इस्कूलों में तो देखते हैं दोस्तों क्या क्या होता है सब्सक्राइब करते समय जदी नेटवर्क नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं होगी जब भी फो नेटवर्क में आएगा तब उसका विवरा एप पर आ जाएगा इसमें समय वही दिखेगा दोस्तों देखिए इस पंगे फत्रहें कि मालीजिए अगर आप गाउं में रहते हैं हम भी गाउं में रहते हैं हम भी काम में का है फूर को है असे नेटवर्क को दिक्कत है अब कोई इस बात को समझना दोस्तों कि कुछ गौर्मिन नेटवर्क अभी उतने अच्छे नहीं है सुबह के टाइप मालेजी जब आपको यह एप से हाजरी या फोटो अप्लोट करने उससे में नेटवर्क नहीं आ रहा है किसी कारणवास तो फिर क्या होगा तो काफी दिखते हैं द दोस्तों बस थोड़ा सा समय और बचाएं तो बस मंडे का और इंतजार करना है में सुमार्ट से आप लोग की सुनवाई शुरू होने वाली फिर से और दोस्तों उसमें उमीद है कि कंटिन्यू हीरिंग के लेकर जैसे हम लोग उने पहले बात किया था कि दोस्तों करेंगे तो हो सकता है कि हमें लगाता सुनवाई के मौकत दिया जाए और दोस्ती सिच्चकवर्थी को जल्द जल्द समाप रिकिया जाए बहुत ज्यादा समय हो चुका है इस सिच्चकवर्थी में क्योंकि अब डबल वेंस इत्का फैतला है क्योंकि देखिए जो आट बढ़ती है और आपकी एक है 69,000 इसको समझिए 69,000 में दोस्तो सरकार ने कटाप को क्या लगा रखा है 60 और 65 ठीक है कितना लगया 60 और 65 पहले कटाप क्या थी 40-45 मतलब दोस्तो सरकार का ही कहना है कि जब कटाप 60 और 65 से कम होती तो मतलब उन्हें योग के टीचर नहीं मिलत दोस्तों जब 60 और मैं लिए समझे खाली 40-45 कितना और 33 और कम किया जाना चाहरा है जबकि दोस्तों हम लोग ने यह देखा कि इसी सिच्छक बरती में 40 और 45 पर जब सभी लोग चिला-चिला के बोल रहे हैं सरकार की भी पच्छ बोल रहा है कि इस पर हमें बिल्कुल भी व है पत आने वाले हैं अगर 230-33 कटाप हो जाता है तो आप लोग उम्मीद रख यह भी बोल जाएं कि 69,000 में फिर आपकी कटाप 60 और 65 हो पाएगा ठीक है तो मतलब अगर कटाप 260-65 होने वाला आने वाले समय में तो एक योगे टीचर मिलेंगे जो भी सरकार का कहना है उसके दो बच्चे चूटेंगे उनको फायदा मिलेगा एक और मतलब नहीं होता है सब कहते सर हमें एक और मौका मिलना जी सेकंड चांस तो दोस्तों वही आपका सेकंड चांस होगा तो उसके लिए भी आपको पढ़ाई शुरू रखनी है तो दिमाख लगाए और पढ़ते रहे जल्दी नौकरी जाएगी फिर मिलेंगे तक तक के लिए इस्टे कनेक्टेट